नमस्कार जैमत आदि सबकों स्वागत है आपका हमारे चैनल एस्ट्रो बानी में कैसे हैं आप सब्सक्राइब करती हूँ कि आप सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे उसका लिंक आप वहाँ पर जाकर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं वहाँ पर भी हम आपके लिए रोजाना आपके फायदे की आपके उपयोगी के लिए रोजाना नई वीडियो डालेंगे आज की जो हमारी वीडियो है वो है कि इस चीज का तिलक अगर आप अपने मा बात करेगा आपसे आपको देखेगा वो आपका दिवाना हो जाएगा अपनी अट्रेक्शन पावर को इस तरीके से बढ़ते हुए देखना अपनी आँखों के सामने आप खुद महसूस करेंगे और जब हम अपनी अकर्शन को बढ़ता हुआ महसूस करते हैं हमारा कॉन्फि जब एक पावर आजाती है बात करने की या way of talking आजाती है तो आप देखती है कि मैं जो बात कर रही हूँ को लोगों को पसंद आ रही है आपके अंदर एक confidence आ जाता है तो इस तरीके की जो अट्रेक्शन है बाहरी रूप से भी अंदरूमी रूप से भी इस चीज़ को बढ नहाने के लिए आपको ये उपाय बताया गया है ताकि लोग आपको बहुत जल्दी देखते ही आपकी बात सुनते ही आपको पसंद करने इस तरीके के बहुत से उपाय बताई है मैंने तिलक के रूप में भी बहुत उपाय बताई है कि ये इस तरीके का तिलक लगाई है द इसलिए मैं आपको कोई ना कोई उपाय ऐसे बताती रहती हूं कि अगर दूसरा उपाय आपको देर से रिजर्ट दे रहा है तो कई उपाय ऐसे होंगे जो आपको ज़ल्दी रिजर्ट देंगे अगर आपकी कुणतली में शुक्र गोह बहुत अच्छे भाव में है तो आपके उपर क्या result बहुत अच्छा benefit करेगा ये आप खुद भी नहीं जानते तो हर एक उपाय को आजमाते रहें इसमें कोई भी आपका नुकसान नहीं है लेकिन ये बात guarantee है कि फायदा आपको जरूर होगा चाहे देर से हो चाहे जल्दी हो अब बात करते हैं कि ये उपाय कौन सा है इस उपाय को आप शुकरवार के दिन से शुरू होकर ग्यारा दिन तक करेंगे जैसे कि आज शुकरवार है तो इसे आप आज से भी शुरू कर सकते हैं आपने क्या करना है आपने सुभा नहाद होकर एक नमक लेना है थोड़ा सा और आपने गुलाब जल लेकर आना है गुलाब जल नया ही लेकर आना है अगर आपनी घर में पुराना पड़ा है तो इसको यूज नहीं करना नया गुलाब जल लेकर है चाहे छोटी सी बॉटल ले और एक अपने रसोई घर से थोड़ा सा नमक किसी डबी में डालने, जो कि अलग रखने, आपने बार-बार ये उपाई के लिए रसोई से नमक नहीं लेना, पहले से ही लाकर इसे अलग रखने, क्योंकि ये जो उपाई आपने ग्यारा दिन तक करना है, उसके बाद आपने क् गुलाब जल लेना है, हलके से गुलाब जल में आपने हलका सा नमक डालना है, आप एक कटोरी का इस्तमाल कर सकते हैं, जिसमें आप पहले से ही गुलाब जल और नमक का मिश्रम रख सकते हैं, तो इस तिलग को आपने अपने माथे पर रोजाना लगाना है, शुकरवार के दिन से शुरू होकर यारे कि आज से शुरू होकर आपने इसे रोजाना 11 दिन तक लगाना है इससे आप देखेंगे कि आपका शुक्र ग्रह बहुत ही जल्दी मजबूत हो जाएगा और नमक से आपके अंदर की जो negativity आप देखेंगे कि नमक से कितने तरीके के मतलब वो किये जाते हैं नजर उतारी जाती है नजर क्यों उतारी जाती है क्योंकि आपके अंदर कोई ना कोई negative vibration आ चुकी है जिससे आपको नजर लग गई है तो अपनी अंदरूनी negativity को हटाने के लिए आपने गुलाब जल जो की उपाय में आपकी आकर्शन बढ़ाने का काम करेगा और जाएगा आप अपने आप फील करेंगे नोट करेंगे कि आपके खुबसूरती बढ़ रही है अंदरूनी से भी बाहरी रूप से भी और आप नोट करेंगे कि लोग आपको पसंद करना शुरू कर रहे हैं आपको देखना शुरू कर रहे हैं और आप सिब जादा से जादा बात करना शुरूर कर रहे हैं और अपने आकर्शन को अपनी आँखों के सामने बढ़ता हुआ आप खुद देखेंगे तो ये उपाय को ज़रूर करके देखेगा 11 दिन लगातार कीजिए और आपको इसका रिजल्ट देखने को ज़रूर मिलेगा इसे के साथ इस वीडियो को हम यहीं पर समाप करते हैं उमीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इस लाइक करें इसे कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें शुक्रिया